नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपसे विलों का हमारी यूट्यूब चैनल टेक्नो बैंकीम दोस्तो आज की वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कि गूगल पे एक से यादव बैंग अकाउंट कैसे अड़ करते हैं तो आए दोस्तो बिना समय को आए वीडियो श्ट इसके निचे देखें यहाँ पे बैंक अकाउंट यानि कि यहीं से आपका बैंक अकाउंट एड होगा यहाँ पे आप लोग को क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पे देखें जो पहले से आपने अपने बैंक अकाउंट एड किया होगा वो आपको दिख रहा होगा अब दूसरा bank account अगर add करना तो यहाँ पर इसके just नीचे देखिए add bank account का आपको आपसर मिल जाता है तो इसी पर आप लोग को click कर देना add bank account इसके बाद आपके सामने new interface आएगा और यहाँ पर लगभर इंडिया में जितने भी bank हैं कर रहत हैं और जो google page से tie up है उनका पूरा list जाएगा तो अगर आप लोग को यहाँ पर कुछ bank सामने ही दिखेंगे अगर यहाँ पर कोई bank न दिखे सामने तो आप लोग को यहाँ पर search कर लेना या फिर यहाँ पर नीचे भी देखिए रेर सारे कई bank आपको दिखेंगे यहाँ से भी जाकर आप अपना bank select कर सकते हैं बट यहाँ पर न दिखे तो यहाँ से आप लोग सर्च कर सकते हो। फिलाल मुझे HDFC bank एड़ करना है तो यहाँ पर HDFC bank सामने ही दिख रहा है तो मैं इसको select कर लेता हूँ इसी तरीके से आपको भी जो भी bank एड़ करना उसको आप लोग select कर लेंगे। इसके बाल आपके सामने new page open होगा और इस page पर आप लोग को अपना account verify करना है यहाँ पर देखे लिखा गया है get your debit card ATM card ready to enter some data यानि कि आपको अपने debit card यानि कि ATM card का details यहाँ पर fill up करना होगा है इसके just नीचे यहाँ पर देखे आपका account number वारा आ चुका रहेगा तो यहाँ पर इसके नीचे just देखे यहाँ पर blue color में आप लोग को start वाला option देखे था इसी पर आप लोग को click कर देना start इसके बाद सबसे पहले आप लोग को अपना card number यहाँ पर fill up करना है इसके बाद expired date fill up करना है यहाँ से nest कर देना है यहाँ पर एक चीस clearly mentioned debit card last six digit यानि कि आप लोग जो अपना debit card का number fill up करोगे ATM card number उसका सिफ last six digit ही आपको fill up करना है बाकी का नहीं fill up करना है किवल last six digit है आपक बोला जाएगा यहाँ नीचे देखिए create pin का आपको option मिल जाता है पिन create करने के लिए सबसे पहले आपके register mobile number पे OTP आएगा OTP automatic यहाँ पर fill up हो जाएगा अगर नहीं भी fill up होता है तो आपको यहाँ पर OTP fill करने के बाद यहाँ पर आप लोग को nest कर देना है इसके बाद यह आप लोग को Google Pay के लिए यहाँ पर UPI pin create करना अगर आप लोग जो Google Pay पर first वाला pin ही रखना चाते हो UPI pin उसी को यहाँ पर फिल कर सकते हो या फिन new भी आप create कर सकते हो create करने के बाद यहाँ पर nest कर देना है नेश्ट करने के बाद यहाँ पर वही pin यहाँ पर फिर से आप लो जैसे ही आप लोग confirm UPI pin फिलब करके nest करते हो आपका UPI pin create हो जाएगा इस तरीके से बड़े आसानी से आप लोग गूगल पे पर सिप एक ही अकाउंट एड कियो तो दूसरा अकाउंट बड़े आसानी से एड कर सकते हो मैंने सारा इस प्रॉसेस आप लोग को वीडियो में क पर करके दिखाती है अच्बेंटस आज की वीडियो में बसेतना से अगर आप लोग वीडियो पसंद अए तो वीडियो का आप लोग लाइक शेर जरुकरते हैं इसका तो आप लोग करते हैं तो चलुआ को सब्स्दाइक साथी बेल आइक जरुक्रिस के लेना ताकि हमारे आने वाले नेश वीडियो नोडिफिकेसन आप लेको मिलती रहें मिलते हैं नेश वीडियो तक लिए घर पे रहें स्रचीत रहें जाहिंद वन्ने मातरम